इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अल्टीमा बिजनेस का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से हम कैसे Smart Coin को ख़रीदेंगे। अगर आपके पास ऑलरेडी अपने वॉलेट में, smart wallet में अल्टीमा है तो कंपनी का एक ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां से हम एक्सचेंज कर सकते हैं अल्टीमा को Smart Coin ख़रीदने के लिए। तो आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ एक बार कंपनी का वेबसाइट, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ये आप देख सकते हैं। अल्टीमा का, अल्टीमा बिजनेस का ऑफिशियल वेबसाइट है और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका अल्टीमा बिजनेस। तो मैं आपको एक बार वेबसाइट का लिंक भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्टीमा बिजनेस डॉट कॉम करके। अगर आपको ये सर्च में नहीं मिल रहा है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में ये लिंक दे दूँगा और आप वहाँ से जाके इसको रजिस्टर कर सकते हैं और केवाईसी कर सकते हैं। और वहाँ से आप अगर आपके वॉलेट में अल्टीमा है तो आप उसको डायरेक्टली एक्सचेंज कर सकते हैं अपने वॉलेट में। तो पूरी वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा कि ये स्टेप्स कैसे करेंगे और कैसे ख़रीदेंगे। तो आपको ये डैशबोर्ड में आ जाना है पहले। जैसे आप ये डैशबोर्ड में आएंगे तो ऊपर में आपको यहाँ पर थ्री लाइंस दिख रहे हैं, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको अल्टीमा बिजनेस का पूरा वेबसाइट ऐसा दिखेगा। तो थोड़ा आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है, अकाउंट सेटिंग पे। जैसे आप अकाउंट सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आपको एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर टू डॉट टू लाइंस है ना, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो इस तरह आपको इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर अल्टीमा एक्सचेंज करके आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे अगर पहली बार आप क्लिक करेंगे तो आपको एक लॉगिन और थोड़ा टर्म्स एंड कंडीशन को लॉगिन करके साइन अप करना पड़ेगा। तो आप वो कीजिए, कर लीजिए, क्योंकि वो बस पूछता है कि तुमने टर्म्स एंड कंडीशन को रीड किया है कि एक्सचेंज कर रहे हैं। तो वो लॉगिन करने के लिए जस्ट नॉर्मली आप अपने अल्टीमा बिजनेस के आईडी से लॉगिन कर सकते हैं। तो उसका कुछ ना झंझट उतना ज़्यादा नहीं रहता है। तो जैसे आप अल्टीमा एक्सचेंज पे आएंगे तो इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाएगा आपका। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बीएसपी करके लिखा है, आपको वहाँ क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये सारे ऑप्शन दिखाएंगे। तो आपको यहाँ पर अल्टीमा सेलेक्ट करना है। जैसे आप अल्टीमा पे सेलेक्ट करेंगे तो आपको नीचे ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा कि अल्टीमा से आप Smart Coin एक्सचेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लिया हूँ। तो आपको यहाँ पर एक बॉक्स दिख रहा है ज़ीरो करके, आपको वहाँ पर टाइप करना है आपको कितना अल्टीमा यहाँ पर एक्सचेंज करना है। तो मैंने यहाँ पर थ्री करके मुझे दस हज़ार Smart Coin चाहिए, तो मैं उसके हिसाब से एक बार थ्री फोर करके टाइप कर लेता हूँ। थ्री फोर भी कम है, three five, okay three five exactly correct हो रहा है, मुझे दस हज़ार Smart Coin आ रहे हैं। तो अभी मैं यहाँ पर zero point zero zero three five को अल्टीमा को यहाँ पर एक्सचेंज करूँगा और मुझे दस हज़ार अठारह Smart Coin आएंगे। तो यहाँ पर जैसे आप मैंने यहाँ पर मैनुअली एंटर कर लिया हूँ, तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आप कितना Smart Coin को एक्सचेंज कर रहे हैं आपके अल्टीमा से। तो आपके वॉलेट में इतना अल्टीमा होना चाहिए तभी ये एक्सचेंज में आएगा आपको, ठीक है। और नेक्स्ट स्टेप आपको यहाँ पर, आप यहाँ पर एक्सचेंज पे आपको क्लिक करना है। जैसे एक्सचेंज पे क्लिक करेंगे तो आपको एक ऐसा इंटरफेस ओपन होएगा, इस तरह इंटरफेस ओपन दिखाई देगा आपको। आपको ये स्कैन से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ से भी आप इसको कॉपी करके पेमेंट कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन बेस्ट है कि आप डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप smart wallet में रिकनेक्ट होंगे, रीडायरेक्ट हो जाएंगे और वहाँ से आप एक्सचेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी smart wallet पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा ऑप्शन आ गया है। तो मैं अपना smart wallet सेलेक्ट कर लिया हूँ। तो यहाँ पर डायरेक्ट हमने को एड्रेस कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं है, डायरेक्ट हमारा कितना हम एक्सचेंज कर रहे हैं वो सब कुछ आ जाएगा यहाँ पर ऑटोमेटिकली। तो जैसे यहाँ पर मैंने अभी लॉक डाल लिया है, लॉक ओपन कर लेता हूँ मैं। तो यहाँ पर हमारा सब कुछ ऑटोमेटिकली आ जाएगा, एड्रेस वगैरह सब कुछ आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो आपको बस टाइप करना है कितना आपको सेंड करना है, ज़ीरो ज़ीरो थ्री फाइव। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं। आप फिर से यहाँ पर अमाउंट देख लीजिए एक बार। फिर हमको यहाँ पर एक ऑप्शन रहेगा, जैसे आपने यहाँ पर आपको अमाउंट टाइप करना है, यहाँ पर फिर मैक्स क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एड्रेस कॉपी करके यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको इस तरह नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर क्लिक करना है नेक्स्ट पे और यहाँ पर आपको अपना पिन नंबर डालना है। तो आपका अल्टीमा सक्सेसफुली हो गया है और अल्टीमा आपका कट हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर हमारा अल्टीमा कट हो गया है।
और हमारे smart wallet हमें आ जाएंगे एक्सचेंज में। तो अभी हम वापस आ जाएंगे हम यहाँ पर। तो यहाँ पर थोड़ा देर हमें वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर न्यू एक ट्रांजैक्शन आया है। ये आपके पूरे हिस्ट्री दिखाई देंगे, आपने पहले कितने सारे ट्रांजैक्शन किए हैं। तो आपको आपका पेमेंट आया कि नहीं, आपको फिर से यहाँ पर थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका ट्रांजैक्शन ऑप्शन रहेगा और पे आउट्स रहेंगे। तो आपको ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ट्रांजैक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये आपका पेंडिंग है यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर इतना smart coin रिसीव होगा। तो आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे हम एक बार रिफ़्रेश कर लेता हूँ मैं, यहाँ पर हमारा रिसीव हुआ है कि नहीं देखेंगे अभी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मेरा पेंडिंग से अभी सक्सेस आ गया है। तो अभी हम इसको पेमेंट करेंगे। आपको पेमेंट करने के लिए जैसे आप ट्रांजैक्शन के पास में ही आप क्लिक करने, यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन बाजू में दिख रहा है। अगर वहाँ पर आपको नहीं करना आ रहा है तो जैसे आप थ्री डॉट्स पे, थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक ट्रांजैक्शन और एक पे आउट करके। आपको यहाँ पर पे आउट पे सेलेक्ट करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपका, यहाँ पर आपका smart wallet दिख रहा है आपको दस हज़ार। तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया तो नीचे आपको ऑप्शन दिखेगा नेक्स्ट स्टेप करके, आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर एड्रेस लेकर आना है smart wallet से अपना रिसीव एड्रेस। तो अभी ये एड्रेस हम लेकर आएंगे, ये एड्रेस हम लेकर आएंगे और फिर मैक्स पे क्लिक करेंगे और थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ ट्रांसफ़र बटन दिखेगा, आपको ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है। तो अभी हम जाएंगे अपने smart wallet पे और वहाँ से लेकर आएंगे रिसीव का एड्रेस। तो अभी हम वापस अपने smart wallet पे आ गए हैं। तो ये smart wallet में आपको रिसीव एड्रेस लेकर आना है। यहाँ पर मैं smart wallet पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको यहाँ से भी आप कॉपी कर सकते हैं, नहीं तो आप रिसीव पे भी क्लिक करेंगे तो कॉपी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर रिसीव पे क्लिक करता हूँ तो हमारा एड्रेस कॉपी हो जाएगा। जहाँ पर मैंने एक छोटे से वॉलेट के ऊपर क्लिक किया है तो आपका रिसीव एड्रेस कॉपी हो जाएगा और हम वापस जाएंगे अपने अल्टीमा बिजनेस के वेबसाइट में, और यहाँ से हम फिर जो एड्रेस को कॉपी किया है वहाँ पर हम पेस्ट करेंगे। तो आपको यहाँ पर वॉलेट एड्रेस दिख रहा है, तो आप अगर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपको पेस्ट का ऑप्शन आएगा, आपको वहाँ पेस्ट कर देना है। और नीचे आपको मैक्स करके दिख रहा है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है मैक्स पे, तो आपका पूरा अमाउंट जो स्मार्ट है वहाँ पर आ जाएगा। थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा ट्रांसफ़र, आपको यहाँ ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है। जैसे आप ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे तो आपको गूगल ऑथेंटिफिकेशन का कोड एंटर करना होगा यहाँ पर। तो हम यहाँ पर अभी मेरे गूगल ऑथेंटिक ऐप पे आ जाएंगे और यहाँ से हमें कोड को कॉपी करके वापस जाएंगे और यहाँ पर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे तो पेस्ट करेंगे इसको। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा ट्रांजैक्शन अभी सक्सेसफुल हो गया है। Your tran transfer request has been order करके आ रहा है। तो फिर हम थोड़ा वेट करेंगे। अगर ये ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री को जानना है कि कहाँ तक पेंडिंग है, सक्सेस है, तो थ्री लाइन्स पे आपको क्लिक करना है। तो नीचे आपको ट्रांसफ़र पे ट्रांजैक्शंस पे क्लिक करना है। जैसे आप ट्रांजैक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन दिखाएगा पेमेंट करके, नहीं तो आप वहाँ पर डायरेक्ट पेमेंट पे भी जा सकते हैं, वहाँ से अभी आपको दिख जाएगा। तो आपकी मर्ज़ी, आप दोनों, आपके दोनों पर, आपके पास दोनों ऑप्शन है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो ट्रांजैक्शन है पे आउट का सक्सेसफुल हो गया है। तो अभी हम वाप, वापस जाएंगे अपने वॉलेट में और यहाँ पर एक बार चेक करेंगे। तो अभी मैं यहाँ पर रिफ़्रेश कर लेता हूँ एक बार। तो आप देख सकते हैं पहले मेरे पास three thousand four hundred and forty कुछ चेंज था, तो अभी यहाँ पर हमारा ten thirteen thousand four hundred forty smart coin आ गया है। तो अभी हम अंदर जाके एक बार चेक करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी मेरे डेट है ट्वेंटी थ्री नवंबर और टाइमिंग सत्रह आठ। तो यहाँ पर हमारा smart coin ten thousand fifty two smart coin आ गया है हमारे पास।